हेलो गाइज आप सब कैसे हैं आज मैं आपके लेकर आए हूं बटर मसाला पनी रेसिपी जी हाँ यह बहुत ही आसान रेसिपी है इसे बननी में भी बहुत कम समय लगा है अगर आपको बनाना चाहते हैं तो इसे जरूर ट्राइ किज़ेगा अगर आपके घर में रिशिदार आप उन्हें कुछ खास खिलाना चाहते हैं तो यह है पनीर की सब्सक्राइब बेस्ट है इसे बनने में भी बहुत कम समय लगा है और होती भी बहुत स्वाधिस्ट है चलते हैं आज की रेसिपी की और जो से किचन में आपका सवागत है रेसिपी पसंद आने पर प्लीज मे ने एक कड़ाई लिये है और तींग चमच सरसु का तेल इस्तमाल किया है आप चाहे तो इसकी बजाए किसी भी तरह के तेल कर सकते हैं आपको दीरे-दीरे करके सारे पनीर के क्यूब्स जालने हैं और इन्हें अच्छे से लाल करना है देखिए आप देख सकते हैं कि यह प यह आप देख सकते हैं मैंने पनीर के टुकड़ो को अच्छे से फ्राइ कर लिया है चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद मैंने यहां फ्राइंग पेन लिया है और यहां मैंने एड़ चमच बेसन लिया है बेसन डालने से इस सबजी का स्वाध और भी दुगना हो आपको बहुत ज्यादा फ्राई नहीं करना है बस हलका साही चलिए यह लाल हो चुका है आगे बढ़ते हैं अब मैंने वापिस कड़ाई रखी है और उसी तेल में जिसमें हमने यह पनीर के टुकुड़े लाल किये दे उसी में मैंने दो चमच सरसो का तेल और डाला है तेल हमारा लाल हो चुका है अब इसके बाद मैंने यह एक चमच बटर डाला है बटर डालने से सरसो के तेल में जहाग आएंगे पर कोई बात नहीं धीरे धीरे करके यह जहाग अपने हाभी खत्म हो जाएंगे अब मैंने यह आदर चमच जीरा डाल चीनी का एक टुकड़ा चार से पांच लॉंग इलाईची काली मिर्च डाले हैं इसके बाद मैंने यहां दो साबूर लाल मिल जा लिए अब हम इन्हें अच्छे से लाल करेंगे यहां मैंने तीन मीडियम साइस की कट्यू ही प्यास जा लिए है इन्हें हमें अच्छे से लाल होने तक तलना है है कि यह को अधिया हमारी यह यह खीसी से ब्राउन हो चुकी है आप हम इसमें ही हाँ अधर चमश बेशम जोगी हमने बूना था उसे डाल देंगे इस बेशन को हमें अच्छी से प्याज के साथ मिला देना है अब बेसं भी हमारा फ्राइब हो चुका है चलिए अब हम इसमें अद्रक लशन का पेश जालेंगे इसे मैंने कद्दू का सिया है आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी ग्रैंड कर सकते हैं कि चलिए अब मैंसे मसाला डालोंगी थोड़ा से मैंने यह हींग लिया है आधा चम्मज जीरा पॉडर एक चम्मज धनिया पॉडर आधा चम्मज नमक या स्वादोनसा नमक एक चौथा ही चम्मज हल्दी आधा चम्मज लाल मिर्च एक बड़ा चार चम्मज गरम मसाला और थोड़ा से पानी लेंगे और इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिलाएंगे यह देखे हमारे मसाले अच्छे से बून चुके हैं अब मैंने यहार चार टमाटर लिए हैं जिसे मैंने अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है ल prett ऑनाटर को भी अच्छे मसालों में से बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है अब मैंने या तीन चमच दही लिया है दही को भी हमें अच्छे से इन मसालों में ही मिक्स करना है अब यह हम थोड़ा सा पानी डालेंगे पानी की बातरा आप अपने अनुसर घटा बढ़ा सकते हैं कोशिश यह करनी है कि हमें पानी कम डालना है आप देख सकते हैं कि हमारे यह ग्रेवी त्यार है अब मैंने यहां इसमें कसूरी मैथी डाली है कसूरी मैथी डालने से इस ग्रेवी खुश्बू और भी अथ्छी हो जाएगी अब सारे के सारे पनीर के टुकड़े मैंने यहां डाल दिये हैं थोड़ी देर के लिए हम इनके ढखके रखेंगे तक कि इन सभी मसालों का फ्लेवर पनीर में आ जाए दो से तीज मिनट काफी हैं आप देख सकते हैं हमारी यह सबजी बिल्कुल त्यार है बटर मसाला पनीर इस रेडी टू सर्फ आप इसे पराठा रोटी या नान किसी के साथ भी खा सकते हैं अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आये तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल न भूले